बहुत ही अर्जेंट वे में मुझे अपडेट करना पड़ रहा है IT और OC course के बारे में। ऑफिशियल अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो को सीए फाउंडेशन वाले नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, अदरवाइज वीडियो को Skip कर दीजिएगा। सिंपल एंड शॉर्ट वे में एक्सप्लेन करने वाले IT और OC course के बारे में। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, एग्जाम खत्म हो जाने के बाद वो थोड़ा सा रिलैक्स हो रहे हैं, बट मेरा ऐसा मानना है कि जल्द से जल्द आप लोग IT और OC course complete कर लो रिजल्ट आने से पहले मई 23 का। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा सीए स्टूडेंट्स के साथ। और हाँ, आपके मन में डाउट आ सकता है क्या सीए न्यू कोर्स जब आएगा उस समय में भी IT और OC करना पड़ेगा क्या? अभी तो न्यू कोर्स आया नहीं, अभी तो करंट कोर्स चल रहा है। इसका जवाब है आपको IT OC करना ही पड़ेगा हमेशा। या तो आप स्टूडेंट्स अभी कर लो या तो आपको बाद में करना पड़ेगा, एक बार ही करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि अभी भी कर लो, जब न्यू कोर्स आएगा वहां भी करना पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा। IT और OC 15-15 दिन का कोर्स होता है जो कि आपको कंप्लीट करना होता है आर्टिकलशिप स्टार्ट करने से पहले। आर्टिकलशिप करंट कोर्स में भी करना और न्यू कोर्स में भी। I know students कि आपके मन में बहुत सारा डाउट है, कोशिश ये करेंगे कि इस वीडियो के माध्यम से आपका डाउट क्लियर कर दें। बस आप लोग वीडियो को Skip नहीं कीजिएगा, वीडियो को Skip करोगे आपके मन में डाउट आ जाएगा। हो सकता है वीडियो का प्रेजेंटेशन खराब हो, लेकिन आप लोग अच्छे से सुनते हो वीडियो को तो एक भी डाउट आने नहीं देंगे। इसके रिलेटेड अनाउंसमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। I C A I dot O R G ये ICAI का मेन वेबसाइट है। आपको IT और OC course के रिगार्डिंग में ऑफिशियल नोटिफिकेशन या ऐसा कोई भी न्यू बैचेस को देखना है, कब से IT OC start हो रहा है, तो ICAI online registration के वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। वो भी ICAI का ऑफिशियल ही वेबसाइट है। देखो अभी के हिसाब से आप अगर कोई भी एक ग्रुप क्लियर करके आर्टिकलशिप स्टार्ट कर सकते हो, और आर्टिकलशिप स्टार्ट करने से पहले IT OC course करना पड़ेगा। और न्यू कोर्स में आर्टिकलशिप हटाया तो नहीं गया, वहां पे भी आपको IT OC करने के बाद ही आप आर्टिकलशिप स्टार्ट करोगे। अभी जो स्टूडेंट्स मई 23 में बोथ ग्रुप का एग्जाम दिए या सिंगल ग्रुप का भी एग्जाम दिए, वो चाहे तो अपना IT OC complete कर सकते हैं। और जो बोथ ग्रुप का एग्जाम दिए प्लीज कंप्लीट कर लीजिए। सीए इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप का एग्जाम दियो कंप्लीट कर लीजिए। रिजल्ट आने से पहले आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी टाइम है। अभी आप लोग 15-15 दिन का दो कोर्स कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद रिजल्ट आ जाएगा, बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा, तो सीधा आप आर्टिकलशिप में तुरंत रजिस्ट्रेशन करके अपना आर्टिकलशिप स्टार्ट कर पाओगे। और हाँ, उस समय तक न्यू कोर्स आ गया होगा, तो अभी IT OC complete करोगे। ऐसा नहीं कि जब न्यू कोर्स आएगा तो आपको 3 साल का आर्टिकलशिप करना पड़ेगा, ऐसा कोई बात है नहीं। आप लोग माइंड फ्री होकर के IT OC complete कीजिए। जो स्टूडेंट सीए इंटरमीडिएट का एक ग्रुप भी दिए हैं, चाहे तो IT OC complete करना तो कर सकते हैं, या उनके पास समय है तो IT कर लो, या नहीं तो OC एक कंप्लीट कर लो। एक कर लेना नवंबर 23 के एग्जाम देने के बाद, ऐसा भी कर सकते हो। लेकिन जो बोथ ग्रुप का एग्जाम दिए प्लीज IT OC complete करके रखिए, तब तो जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर होगा आप पास हो जाओगे तो सीधा आप आर्टिकलशिप में रजिस्ट्रेशन करो। नहीं तो उस समय क्या होगा कि पहले IT OC करो, उसके बाद आप आर्टिकलशिप में रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। ऐसा भी स्टूडेंट्स के मन में डाउट आ सकता है, मान लेते हैं IT OC complete कर लेते हैं और रिजल्ट हमारे फेवर में नहीं होता तो क्या होगा? आपको पूरे जीवन में एक ही बार IT OC करना है सीए कोर्स में।
आपका IT OC course valid रहेगा। दोबारा से आप एग्जाम देना और पास कर जाना तो IT OC तो कंप्लीट रहेगा। इसके बाद सीधा आर्टिकलशिप में रजिस्ट्रेशन कर लोगे। IT का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ओसी का मतलब होता है ओरिएंटेशन कोर्स। अब डाउट आ सकता है पहले कौन सा करे, IT करे या ओसी करे। आप लोग अपने एरिया में बैच देखोगे क्या सीट अवेलेबल है। IT का सीट अवेलेबल होगा तो IT पहले कर लीजिएगा और ओसी का सीट अवेलेबल होगा तो ओसी कीजिएगा। एक बार में कोई एक ही कोर्स कंप्लीट कीजिएगा जो कि पंद्रह पंद्रह दिन का होता है। ऐसा गलती मत कर लेना कि IT morning में कर लेना और ओसी इवनिंग में, ऐसा गलती करोगे या आफ्टरनून में। यार हम लोग इंसान है, मशीन तो नहीं है कि एक साथ IT भी कंप्लीट करे और ओसी भी कंप्लीट करे। या तो पहले IT complete कर लो या तो पहले ओसी कंप्लीट कर लो। क्वेश्चन आ सकता है कि कैसे पता करें कि हमारे एरिया में बैच अवेलेबल है या नहीं है। आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी IT OC complete कर सकते हो। जो भी आईसीआई का रीजनल ब्रांच होगा आपको चेक करना पड़ेगा, लेकिन आप जहां पे रहोगे उसी के आसपास ना करना चाहोगे। मान लो कि मैं पटना में रहता हूं तो पटना सेंट्रल में आता है तो सेंट्रल सेलेक्ट करेंगे। इसी हिसाब से आपको देखना पड़ेगा क्या आपके एरिया में IT OC seat available है, हो रहा है न्यू बैच या नहीं। तो यहाँ पे पटना में शो कर रहा है कि ओरिएंटेशन कोर्स में एक में थर्टी सीट के अप्रोक्स है। कब से कब तक होगा आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। जिसमें सीट अवेलेबल होगा वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। मान लेते हो ओसी चेक किए, ओसी का सीट अवेलेबल है तो कर लीजिए। अगर आप IT check करते हो और IT का नहीं रहता है कोई भी बैच तो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं करेगा, आपको वेट करना पड़ेगा कि न्यू बैच आने का। वेबसाइट पे आकर के न्यू बैच का चेक करना पड़ेगा या नहीं तो रीजनल ब्रांच में कांटेक्ट करना पड़ेगा कब से स्टार्ट होने वाला है। जैसे मैं IT के लिए चेक करता हूं तो यहाँ पे कोई भी बैच अवेलेबल नहीं होता है, तो इसका ये मतलब है कि IT का अभी पटना में कोई भी बैच अवेलेबल नहीं है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप बार बार चेक करते रहो या रीजनल ब्रांच में जा करके संपर्क करो या कॉल पे भी बातें करो कि कब से न्यू बैच आने वाला है, पूछ लीजिए। और हाँ स्टूडेंट्स, आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपका घर जहाँ पे है वहीं पे करना है। क्वेश्चन आ सकता है IT के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करें, ओसी के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करें। मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और IT OC course के बारे में मैंने डिटेल इन्फॉर्मेशन भी दिया है, प्लीज आप लोग IT OC course के रिलेटेड playlist जो होगा उसको चेक कर लीजिए। और हाँ, फाउंडेशन के स्टूडेंट्स, अभी आप फाउंडेशन का एग्जाम दो, फिर इंटरमीडिएट का एग्जाम दो, तब जाकर के IT OC course के बारे में सोचना। स्टूडेंट्स के मन में डाउट आ रहा था तो मैंने डाउट को क्लियर कर दिया। I hope students की आपने एग्जाम दिया मई 23 का, तो आप लोग कंप्लीट करोगे। और IT और ओसी अगर कोई बैच अवेलेबल नहीं मिलता है तो घबराने का बात नहीं है, आज ना कल में बैच आएगा ही आएगा, उसमें रजिस्ट्रेशन करके कीजिए, पैनिक मत हो जाना है, रिलैक्स रहो, रिलैक्स। और हाँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा सीए स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लोग सीए फाउंडेशन या सीए इंटरमीडिएट का प्रिपरेशन करना चाहते हो, अभी बम्पर ऑफर चल रहा है, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन पे 20% का डिस्काउंट चल रहा है। आप लोग जरूर कोड यूज करें charteredstudies 10 कूपन कोड। 22 मई से लेकर के 26 मई के बीच में अगर एनरोलमेंट करते हो, सब्सक्रिप्शन लेते हो अनअकैडमी का, तो सीए फाउंडेशन के सब्सक्रिप्शन पे या सीए इंटरमीडिएट के सब्सक्रिप्शन पे आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। अनअकैडमी पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप आसानी से ले सकते हो, बस कोड यूज जरूर करें charteredstudies 10 कूपन कोड।
ट्वेंटी परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इस ऑफर का बेनिफिट उठाओ। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना।